Electric shock बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। आ, इसमें एक्चुअली हम देखा जाए तो कैसा है कि घर में भी कभी कभी electric shock जैसे टीवी का electric shock हो सकता है या करंट किधर भी लग सकता है, घर में भी हो सकती है बात। और उसके साथ एक्चुअली कैसा है कि कभी आप काम कर रहे हैं या इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं तो electric shock होने का चांस है। इसमें सब तरीके के electric shock के लिए हम ये अभी ये सिस्टम जो है firstaid जो है प्राथमिक उपचार electric shock में क्या करना चाहिए इसके बारे में अभी देखेंगे, राइट। तो कैसा है कि जब भी electric shock लगता है फ्यू सेकंड में सब पैनिक हो जाते हैं, बिल्कुल प्रॉब्लम लगता है उनको कि अभी क्या करें। तो पहले तो कई बार पहली बात तो घबराना नहीं है। सेकेंडरी सबसे बात हमें कैसा है कि कॉन्फिडेंस बहुत अच्छी तरह से देना है, आपको मालूम है, ठीक है। कॉन्फिडेंस पेशेंट को भी देना है और सभी को उधर उस जगह पे बिल्कुल आपको कॉन्फिडेंस से वो जो जगह है उधर सब कुछ प्रॉपरली हैंडल करना है, राइट। बहुत से लोग पैनिक होते हैं, घबरा जाते हैं, इसके लिए ये पॉइंट मैं और एक बार बता रहा हूँ, ठीक है। इसमें एक बात तो electric shock लगने के बाद बिल्कुल इमीडिएटली क्या होता है कि हार्ट और ब्रेन ये दो दोनों जो ऑर्गन है ये डैमेज होने का ज़्यादा चांस होता है। मैं और एक बार रिपीट करता हूँ, हार्ट और ब्रेन। तो बॉडी के मसल्स जो है अपने कॉन्ट्रैक्ट हो जाते हैं इमीडिएटली, और कॉन्ट्रैक्ट होने की वजह से हमारे वेन्स, टिश्यू, सेल्स डैमेज होने का चांस रहता है। तो अभी इमीडिएटली क्या करना पड़ेगा firstaid में? कई बार आपको कैसा है कि दिमाग में कुछ आता नहीं है तो प्रॉब्लम हो जाती है। तो पहले तो है जो करंट को हमें बंद कर देना है, और करंट को बंद करने के लिए जो मेन स्विच है उसको बंद करें या वायर्स उधर से निकाले, ये पहली चीज़ हमें करना पड़ेगा, राइट। तो पावर सप्लाई ऑफ करते वक्त कुछ चीज़ें हमें ध्यान में रखना है। कई बार सूखी लकड़ी का प्रॉपर यूज़ कीजिए, पेपर है या चप्पल है, बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी जो भी चीज़ें रहेगी उसको हम यूज़ कर सकते हैं, राइट। एक तो कैसा है कि जब भी हाथ में वायर पकड़ लेता है आदमी या बाकी के, आप वायर पे मत मारिए, बिल्कुल आप उनके हाथ पे मारिए, वो बिल्कुल वो छोड़ जाएगा, ठीक है। इसलिए ये बात मैंने बताई कि आपको करंट को बिल्कुल इमीडिएटली उसको दूर करना पड़ेगा, राइट। और अभी कैसा है कि इधर अभी एक सिचुएशन खड़ी होगी, उसकी ब्रीथिंग या सांस चल रही है या नहीं हमें देखना पड़ेगा, राइट। तो पहले हम बिल्कुल दो चीज़ें प्राइमरी में चेक करेंगे, पल्स और ब्रीथिंग। इधर एक चीज़ हो सकती है इमीडिएटली कैसा है कि डेथ सीन आपके सामने खड़ा हो जाएगा। जैसे कई लोगों में हार्ट और ब्रेन दोनों भी डैमेज होने का चांस रहता है, तो कॉन्ट्रैक्ट होने की वजह से व्यक्ति इमीडिएटली बेहोश हो जाता है। तो बेहोश होने की वजह से प्रॉब्लम होने का चांस है। दिल की धड़कन, दिल की उसकी धड़कन जो है बंद होने हो सकती है या रुक सकती है। तो हमें कैसे है कि यहाँ एक तो इमीडिएटली कैसा है, हमें व्यक्ति को प्रॉपरली देखना है, ऑब्जर्वेशन करना है, प्रॉपरली इमीडिएटली फटाफट चेक करना है। हम चेक करने के बाद अभी बिल्कुल अच्छी तरह से वो बोल रहा है या उसका बिल्कुल ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं हुआ है या डैमेज नहीं हुआ है तो उसको रिकवरी पोजीशन दे दे और उसके बाद हम बाकी की चीज़ें जैसे इमीडिएटली कॉल तो आपको 108 पे कॉल करना है, ठीक है। अभी इसके साथ में इमीडिएटली आप सब कुछ चेक करते हैं और आपको व्यक्ति बिल्कुल बेहोश लग रहा है या ब्रेन डैमेज या बाकी की चीज़ें पल्स या बीपी बिल्कुल कम लग रहा है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, एक तो एक्टिविटी में सबसे एक मा एक चीज़ इमरजेंसी करना पड़ेगा, आपको सीपीआर के लिए तैयार रहना है, ठीक है। उसकी हार्ट बीट और ब्रीथिंग दोनों भी बिल्कुल प्रॉब्लम में है तो हमें क्या करना पड़ेगा, इमीडिएटली सीपीआर के लिए तैयार होना है और सीपीआर स्टार्ट करना है। सीपीआर का फॉर्मूला आपको मालूम है, टू रिस्क्यू ब्रीथ्स और थर्टी टाइम कॉम्प्रेशंस, राइट। इसको कंटिन्यूस देते रहना है जब तक मेडिकल रिलेटेड इमरजेंसी कोई लोग उधर डॉक्टर वगैरह आते नहीं, तब तक आपको कंटिन्यूस करना है। अभी कैसा है, कई बार आपको कैसा है कि हाथ में वायर है तो उन लोगों को जैसे बर्न हो सकता है, उसको चेक करें प्रॉपरली, एंटीसेप्टिक क्रीम वगैरह लगाए और डैमेज होने का चांस रहता है, इसलिए थोड़ा सा हाथ वगैरह जिधर भी बर्न हुआ है आ, कुछ ऑर्नामेंट्स हो सकते हैं हाथ में तो निकाल के रखिए। और don't give anything to the mouth, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और कपड़ा उसका जो भी है प्रॉपरली ढीला वगैरह करके प्रॉपरली उसको फ़ैन के नीचे रखे। और बिल्कुल फर्दर जो भी चीज़ें हैं आप कंटिन्यूसली डॉक्टर को भेज सकते हैं पेशेंट को। और इस कंडीशन में जान बचाने की जो कोशिश है, सबसे मेन बात आपको सीपीआर प्रॉपरली आना बहुत ही ज़रूरी है, या जिस चीज़ में आपको कैसे हैंडल करना है ये बिल्कुल आपको अच्छी तरह से आना ज़रूरी है, right. So this was regarding electric shock. आगे देखा जाए तो electric shock में सबसे मेन चीज़ जो फर्दर डॉक्टर करते हैं वो भी मैं थोड़ा सा क्लियर करता हूँ। ईसीजी होता है, सीटी स्कैन होता है, ब्रेन का एमआरआई होता है, सीबीसी करते हैं चेक, ये सब डॉक्टर्स करेंगे और डॉक्टर बाकी के उसमें इमीडिएटली डिसीजंस लेंगे, राइट। तो हमें यहाँ यहाँ तक electric shock के बारे में आपको अच्छी तरह से समझ में आया होगा और आपने अच्छी तरह से प्रॉपरली इसको हैंडल कैसा करना है इस टॉपिक में आपने सीखा है। Okay, thank you.